चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। 18 नंबर A B C partner हैं और सी हो रहा है रिटायर, goodwill की वैल्यू दी हुई है हमारे पास 31,000। There is a goodwill account in the books of firm, the balance is 31,000। 31,000 ही बुक्स में भी goodwill है और 31,000 ही अभी वैल्यू है goodwill की, और हमें बोला है journal entry को रिकॉर्ड करने के लिए goodwill की। अब क्या है देखिए, इसमें दोनों ही goodwill का अमाउंट सेम है, जो बुक्स में गिवन है और जो न्यू वैल्यू कैलकुलेट की है 31,000 31,000, ठीक है। अब जो अमाउंट इक्वल है तो इनका जो ट्रीटमेंट होगा वो भी इक्वल ही हो जाएगा ना, कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा।
तो इसको हम ऐसे लिख देते हैं, as a goodwill has been valued 31,000 on the date of retirement of C.
जब पहली वाली जो ऑलरेडी बुक्स में है उसको राइट ऑफ करेंगे तो सी से उतने पैसे लेंगे, तो जब जो नई वाली है उसको जब हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो सी को उतने पैसे देंगे।
Goodwill is already appear in the books of the firm at rupees 31,000, so no further entry is to be recorded for goodwill on C's retirement.
मीन्स इफेक्ट क्या आएगा, नो इफेक्ट, तो कोई भी journal entry इसकी रिकॉर्ड नहीं होगी।
Next question है 19 नंबर।
ओके, एबीसी पार्टनर है, सी रिटायर हो रहा है फ्रॉम firm एंड सी की retirement पर goodwill दी हुई है वैल्यू हमारे पास 64,000 की। There is a goodwill in the accounts of books बोला है कितना बैलेंस है 46,000 का। What will be the journal entry recorded the goodwill. तो इसमें क्या है हमारे पास जो बैलेंस ऑफ goodwill दिया हुआ है 64,000 है और जो बुक्स में बैलेंस है वो 46,000 का है।
सो journal entry बन जाएगी हमारी A is capital account debit, B is capital account debit and C is capital account debit to goodwill account.
दोनों की अलग-अलग एंट्री डाल देते हैं तो हमारा क्वेश्चन हो जाएगा सॉल्व। तो चलिए फिर करते हैं journal entry.
Goodwill का बैलेंस हमारे पास 46,000 डिवाइड कर लीजिए इसको वन बाय थ्री से, तो ये निकला 15,333।
पहले हम करते हैं जो पुराना बैलेंस है हमारे पास 46,000 का, उसको करते हैं राइट ऑफ अमंग ऑल partners. हमें रेशो कोई नहीं गिवन, इसका मतलब वो इक्वली शेयर कर रहे हैं प्रॉफिट एंड लॉस को, तो इक्वल रेशो में ही डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे हम।
तो एक में 34 कर लेना तो इक्वल हो जाएगा अमाउंट। तो ए एंड बी का लिख दिया 15,333 और सी का लिख दीजिए 15,334। ओके, और नरेशन आ जाएगी इसकी being goodwill written off.
Next entry आ जाएगी हमारी, जिसमें हम जो न्यू goodwill है उसका शेयर दे देंगे सी को। तो journal entry बन जाएगी हमारी A is capital account debit, B is capital account debit to C is capital account, because हमें कोई गेनिंग रेशो कोई न्यू रेशो नहीं गिवन, तो जो ओल्ड रेशो है वो ही हमारी न्यू बन जाएगी after striking out the share of retiring partners. Okay, तो अब हम क्या करेंगे, जो भी हमारे रेशो बनी है न्यू वो ही हमारी गेनिंग रेशो बन जाएगी, उसी रेशो में इसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे सी के शेयर को ए एंड बी में। ओके, तो सी का शेयर कितना बनता है goodwill का, 64,000 मल्टीप्लाई 1 डिवाइडेड बाय 3 कीजिए तो ये निकला 21,333। इसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे अमंग ए एंड बी, तो दोनों शेयर कितना करेंगे, इक्वली करेंगे, one by two, one by two आ जाएगा ना दोनों का, ठीक है। 21,333 मल्टीप्लाई वन बाई टू किया तो ये निकला 10,667। ए का लिख लो, बी का 66 लिख लो, ठीक है। टोटल आपका टैली हो जाएगा, नहीं तो डिफरेंस आ जाएगा। ओके, एंड नरेशन आ जाएगी इसकी बीइंग goodwill एडजस्टेड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास ट्वेंटियथ, A B C partners हैं और रेशो है 532 की और ए रिटायर हो रहा है, ए की retirement पर goodwill की वैल्यू दी है 6,40,000 एंड बुक्स में goodwill का बैलेंस दिया हुआ है 4 लाख रुपीज़। और बोला है give necessary journal entry to record the arrangement assuming that B and C decide to share future profit and loss equally. अब फ्यूचर प्रॉफिट एंड लॉस की रेशो हमें इस क्वेश्चन में गिवन है और बाकी क्वेश्चन सारा डिटो सेम है पिछले वाले से। तो न्यू प्रॉफिट शेयर रेशो गिवन है, ओल्ड हमारे पास गिवन है, तो हम पहले सबसे कैलकुलेट करेंगे गेनिंग रेशो, तभी पता चलेगा कि कौन गेन कर रहा है, कौन, अ, सेक्रीफाइस कर रहा है कि नहीं कर रहा है, या फिर, अ, ओनली रिटायरिंग पार्टनर का ही शेयर सेक्रीफाइस हो रहा है। तो लिखिए calculation of gaining ratio. Calculate करने के लिए चाहिए हमें old profit sharing ratio of A B C की, वो है five is to three is to two, और न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चाहिए बी सी की, वो है वन इज टू वन। ठीक है, गेनिंग रेशो का फार्मूला है हमारे पास new share minus old share. तो बी का गेन निकल के आ जाएगा हमारे पास, न्यू शेयर कितना है बी का वन बाय टू, माइनस कर दीजिए उसमें से ओल्ड शेयर थ्री बाय टेन। ठीक है, तो, अ, एलसीएम आ जाएगा हमारा इसका, अ, टेन। ठीक है, टू, टेन से टेन को टू से डिवाइड किया बचा फाइव, फाइव मल्टीप्लाई करेंगे वन तो आ गया फाइव, माइनस कर दीजिए थ्री, तो ये निकला हमारे पास टू बाय टेन। ठीक है, तो चलिए ऐसे ही सी का शेयर कैलकुलेट कर लेते हैं। तो सी का न्यू शेयर है वन बाय टू, माइनस कर दीजिए old share two by ten, ten ले लिया हमने एलसीएम, डिवाइड किया टू से तो जो बचा फाइव, मल्टीप्लाई बाय वन किया तो आया फाइव, फाइव माइनस हो जाएगा टू, तो ये बचा हमारे पास थ्री बाय टेन। तो गेनिंग रेशो आ गई हमारी, अ, C and, a, B and C की कितनी, two is to three. Okay, तो चलिए अब हम जर्नल का फॉर्मेट ड्रॉ कर लेते हैं और journal entries डालते हैं। सबसे पहले journal entry डालेंगे जो बुक्स में ऑलरेडी अपीयर्ड है goodwill 4 लाख रुपीज़, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे अमंग ऑल partners. तो journal entry बन जाएगी हमारी A's capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to goodwill account. Goodwill का बैलेंस दिया हुआ है हमारे पास 4 लाख, तो क्रेडिट में लिख दीजिए 4 लाख। ए का शेयर निकल जाएगा 4 लाख मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइडेड बाय 10 किया तो ये निकला 2 लाख रुपए। सेम वे बी का शेयर निकल जाएगा 4 लाख मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइडेड बाय 10 किया तो ये निकल गया 1,20,000। और सी का निकल जाएगा 4 लाख मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 10 किया 80,000 आ जाएगा। ओके, और नरेशन आ जाएगी इसकी, uh, being a goodwill written off.
तो चलिए सेकेंड journal entry रिकॉर्ड कर लेते हैं। जो न्यू goodwill का शेयर है उसमें से सी का शेयर उसको देना है, तो journal entry बन जाएगी हमारी क्या, gaining partner to retiring partner. तो गेनिंग पार्टनर दोनों ही है हमारे, तो कैपिटल लिख दीजिए, B is capital account debit, C is capital account debit to A is capital account. Share कितना आ जाएगा ए का, 6,40,000 की goodwill है, मल्टीप्लाई कर दीजिए ए के शेयर के साथ फाइव बाय टेन के साथ, तो ये निकला 3,20,000। ओके, तो बी कितना बेयर करेगा उसमें से, 3,20,000 मल्टीप्लाई कर दीजिए ए बी के गेनिंग शेयर के साथ टू बाय फाइव के साथ। ओके, तो ये बन गया हमारे पास 1,28,000। सेम वे सी का कैलकुलेट कर लेते हैं, 3,20,000 मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइडेड बाय 5 कर दीजिए, ये निकला हमारे पास 1,92,000। ओके, और नरेशन आ जाएगी इसकी, being goodwill adjusted through capital accounts in gaining ratio that is two is to three. Next question है हमारे पास 21, X Y Z partner है, 2 3 5 की रेशो दी हुई है, जेड हो रहा है रिटायर और उसकी कैपिटल का बैलेंस दिया हुआ है 80,000, प्रॉफिट ऑन रीवैल्यूएशन अकाउंट दिया हुआ है 60,000। However continuing partner agree to pay to firm, uh, rupees 1,90,000, record necessary entry for goodwill. अब जो कंटिन्यूइंग पार्टनर है वो 1,90,000 पे कर रहे हैं firm को, और जो, अ, शेयर बनता है रिटायरिंग पार्टनर का वो 80,000, उसमें, अ, 60,000 रिवैल्यूएशन का शेयर है, अ, ठीक है। तो वो टोटल लगाएंगे तो दोनों आपस में सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास goodwill निकल जाएगी। तो ये कॉन्सेप्ट जो है इसे हम बोलते हैं हिडन goodwill वाला कॉन्सेप्ट। ओके, तो चलिए करते हैं इसको कैलकुलेट। लिखिए सबसे पहले calculation of hidden goodwill. Formula है हमारे पास value of the firm minus amount payable to retiring partner. ठीक है, वैल्यू ऑफ firm है हमारे पास 1,90,000, उसमें सब्ट्रैक्ट कर दीजिए 80,000 प्लस 60,000 करके, अ, सी का, ठीक है, ब्रैकेट में लिख लीजिए 80,000 प्लस 60,000 रिटायरिंग पार्टनर का टोटल का है ना जेड का शेयर, वो सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ठीक है, तो ये आ जाएगा हमारे पास 1,90,000 minus total share of retiring partner कितना 1,40,000, तो बैलेंस निकला goodwill का हमारे पास 50,000। ठीक है, अब 50,000 की उसने journal entry डालने को भी बोला है, record necessary entry for goodwill. तो सिंपली goodwill का अमाउंट हमने कैलकुलेट कर लिया है, उसमें से रिटायरिंग पार्टनर का शेयर निकालेंगे और गेनिंग पार्टनर उसे वेयर करेंगे। ठीक है।
सो journal entry हमारी बन जाएगी X capital account debit, Y capital account debit to Z capital account. 50,000 total goodwill है, Z का शेयर है फाइव बाई टेन, तो जो अमाउंट निकला हमारा Z का 25,000 जो उसे मिलेगा, ठीक है। तो ये 25,000 X एंड Y पे करेंगे इन गेनिंग रेशो। तो गेनिंग रेशो हमें कोई गिवन नहीं है, तो जस्ट स्ट्राइक आउट करेंगे Z का शेयर, तो जो बचेगा वो हमारी न्यू रेशो है और वो ही हमारी गेनिंग रेशो बन जाएगी, ठीक है। तो गेनिंग रेशो आ गई X एंड Y का हमारे पास कितना, टू इज टू थ्री, ठीक है। 5 हमने स्ट्राइक आउट कर दिया, टू इज टू थ्री बचा ना, यही हमारी क्या है गेनिंग रेशो। तो चलिए इस रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं share of goodwill of Z, ठीक है। तो X का शेयर आ जाएगा 25,000 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 5 किया तो ये निकला 10,000। Y का शेयर आ जाएगा 25,000 मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइडेड बाय 5 किया तो ये आया 15,000, ठीक है। और नरेशन आ जाएगी इसकी being goodwill adjusted through capital accounts in gaining ratio that is two is to three, okay. Next question है हमारे पास 22। इसमें दो केस दिए हुए हैं ए एंड बी। पहले ए केस रीड आउट करते हैं, उसके बेस पे ही बी केस है। पहले केस में क्या लिखा है हमारे पास, सिंह खान गुप्ता के partners है, प्रॉफिट रेशो दी हुई है 532 की हमें, सिंह उसमें से रिटायर हो रहा है, goodwill की वैल्यू दी हुई है 40,000 और पास नेसेसरी जनरेट करने को बोला है हमें, ठीक है। और बी केस में लिखा है with the help of above facts pass necessary entry in the following cases. Means example, uh, question वही है, सेम जस्ट केसेस नीचे चेंज कर दिए हैं। क्या लिखा है, goodwill already appear in the books at 40,000, goodwill already appear in the books 20,000 और already appear in the books 60,000। तीन केस दे दिए हैं जिसमें जो goodwill की वैल्यू है या तो वो इक्वल है या उससे कम है या उससे ज़्यादा है, जो अभी हमने कैलकुलेट की है already appear in the books, ठीक है। तो चलिए देखते हैं वन बाय वन केस को और सॉल्व करते हैं। पहले हम ए पार्ट को सॉल्व कर लेते हैं। ए पार्ट हमारा सिंपली है, goodwill की वैल्यू दी है 40,000, उसको अब हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे अमंग द partners. कैसे करेंगे, सिंह हमारा हो रहा है रिटायर, तो सिंह का शेयर सिंह को देंगे और हमारे पास कोई गेनिंग रेशो सेक्रीफाइसिंग या कुछ भी गिवन नहीं है, न्यू रेशो भी, तो इसलिए स्ट्राइक आउट करने के बाद जो बचेगा वो खान एंड गुप्ता के गेनिंग रेशो आ जाएगी, ठीक है। तो journal entry हमारी बन जाएगी खान से capital account debit, Gupta से capital account debit to Singh से कैपिटल अकाउंट। सिंह का goodwill का शेयर कितना आ जाएगा, 40,000 मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइडेड बाय 10 किया तो जो निकला 20,000।
अब इसे हम खान एंड गुप्ता में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। स्ट्राइक आउट करने के बाद जो रेशो बनी हमारे पास वो आई है थ्री इज टू टू की, ठीक है। तो ट्वेंटी थाउजेंड शेयर है सिंह का, तो वो खान उसमें से कितना बेयर करेगा, twenty thousand multiply by three divided by five कर दीजिए, तो जे निकला ट्वेल्व थाउजेंड। सेम वे गुप्ता का कर लेंगे, twenty thousand multiply by two divided by five किया तो जे निकला एट थाउजेंड, ठीक है। तो ये हमारे पहले केस होगी journal entry कंप्लीट। इसकी नरेशन भी लिख लेते हैं, being goodwill adjusted by debiting continuing partner in gaining ratio, that is three is to two. Next है हमारे पास बी में पहला केस जिसमें goodwill की वैल्यू दी हुई है बुक्स में फोर्टी थाउजेंड और जो हमने कैलकुलेट की है वो भी फोर्टी थाउजेंड है, तो दोनों ही सेम है वैल्यू। आप अगर इसको journal entry को रिकॉर्ड ना भी करो तो भी चल जाएगा, जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया भी था। उस क्वेश्चन में भी अगर आपने journal entry रिकॉर्ड करनी है तो आप दोनों रिकॉर्ड भी कर सकते हो, क्योंकि जो सी की कैपिटल पे असर कोई नहीं आएगा, लेकिन कंटिन्यूइंग पार्टनर की कैपिटल पर तो इम्पैक्ट आएगा ही आएगा, ठीक है। ओनली अगर सी का बैलेंस कैलकुलेट करना है आपको बोला है तो आप जो एंट्री स्किप भी कर सकते हो, ठीक है। तो क्या journal entry बन जाएगी, पहली जो ऑलरेडी अपीयर्ड है इन द बुक्स उसको हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे among all partner in old profit sharing ratio. तो क्या journal entry बन जाएगी उसकी, Singh capital account debit, Khan से capital account debit, Singh, Gupta capital account debit to goodwill account, ठीक है। goodwill का बैलेंस है हमारे पास फोर्टी थाउजेंड, सिंह का शेयर आ जाएगा forty thousand multiply five divided by ten किया तो आया ट्वेंटी थाउजेंड। सेम वे खान का आ जाएगा forty thousand multiply by three divided by ten किया तो ट्वेल्व थाउजेंड, और गुप्ता का आ जाएगा forty thousand multiply two divided by ten किया तो एट थाउजेंड, ठीक है। और नरेशन आ जाएगी इसकी बीइंग goodwill रिटर्न ऑफ। और नेक्स्ट journal entry बन जाएगी जिसमें सिंह को शेयर मिलेगा goodwill का, तो वो क्या journal entry बन जाएगी, खान से capital account debit, Gupta से capital account debit to Singh से कैपिटल अकाउंट। तो सिंह की कैपिटल का शेयर तो वही बनता है ट्वेंटी थाउजेंड जो हमने पहले केस में डाली है ए में, वही सेम डिटो एंट्री आ जाएगी। खान का शेयर आ जाएगा twenty thousand multiply three divided by five किया, उनकी गेनिंग रेशियो हमने कैलकुलेट की थी ना थ्री इज टू टू, तो वही रहेगी, तो ये आ गया ट्वेल्व थाउजेंड। गुप्ता का आ जाएगा twenty thousand multiply two divided by five किया तो ये निकला एट थाउजेंड, ठीक है। तो देखिए खान सिंह का जो शेयर है उसको डेबिट भी ट्वेंटी थाउजेंड हो रहा है पहले जो goodwill रिटर्न ऑफ की है, अब क्रेडिट हो रहा है ट्वेंटी थाउजेंड, तो नेट इफेक्ट क्या आ गया उसके बैलेंस पे जीरो। इसलिए अगर आप एंट्री डालोगे तो भी कोई चक्कर नहीं, नहीं डालोगे तो भी कोई चक्कर नहीं, ठीक है। In case of C capital के बैलेंस में अगर फुल फ्लेज क्वेश्चन आपको आ रहा है तब तो आपको ये journal entry करनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो नरेशन आ जाएगी इसकी being goodwill adjusted on Singh's retirement through Khan and Gupta's capital account in their gaining ratio.
तो चलिए आगे चलते हैं और बी पार्ट का सेकंड केस देख लेते हैं। उसमें जो हमें goodwill दी हुई है बुक्स में ऑलरेडी अपीयर है, वो है ट्वेंटी थाउजेंड। ओके, तो उसके राइटन ऑफ हम ट्वेंटी थाउजेंड के साथ कर देंगे और जो goodwill का शेयर प्रेजेंट वाली का है वो तो सेम डिटो एंट्री ही आएगी हमारी। ओके, सो journal entry बन जाएगी हमारी Singh capital account debit, Khan capital account debit, Gupta capital account debit to goodwill account. Goodwill का बैलेंस हमारे पास ट्वेंटी थाउजेंड, सिंह का शेयर बन जाएगा twenty thousand multiply five divided by ten किया तो टेन थाउजेंड, ठीक है। खान का आ जाएगा twenty thousand multiply by three divided by ten किया तो सिक्स थाउजेंड, और गुप्ता का आ जाएगा twenty thousand multiply by two divided by ten किया तो ये निकला फोर थाउजेंड। ओके, एंड नरेशन आ जाएगी इसकी being goodwill written off, just amount ही चेंज किया है हमने, बाकी तो journal entry वगैरह तो सारी सेम ही है। अब जो सेकंड एंट्री है वो तो डिटो रहेगी, उसमें कोई चेंज नहीं है, कुछ नहीं करना। खान से capital account debit, Gupta से capital account debit to Singh से कैपिटल अकाउंट। ट्वेंटी थाउजेंड की हमारी uh, सिंह का शेयर आ जाएगा, forty thousand multiply five divide by ten किया तो ठीक है। और खान एंड गुप्ता में इसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे किस रेशो में, थ्री इज टू टू में। तो खान का शेयर आ जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड, गुप्ता का एट थाउजेंड। ओके, तो नरेशन इसकी लिख दीजिए, डिटो ऊपर से कॉपी पेस्ट करना है वो कर लो, जो सिंपल भी लिख सकते हो, goodwill adjusted on retirement. Next हमारे पास लास्ट केस है थर्ड, जिसमें बुक्स में अपीयर जो वैल्यू दी हुई है वो है सिक्सटी थाउजेंड की। तो पहले सिक्सटी थाउजेंड को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, उसके बाद दूसरी journal entry रिकॉर्ड कर देंगे डिटो ही। तो क्या journal entry बन जाएगी हमारे पास, Singh capital account debit, Khan capital account debit and Gupta capital account debit to goodwill account. Goodwill हमारे पास सिक्सटी थाउजेंड की, सिंह का शेयर निकल जाएगा sixty thousand multiply by five divided by ten किया तो थर्टी थाउजेंड, खान का शेयर निकल जाएगा खान का शेयर निकल जाएगा हमारा sixty thousand multiply by three divided by ten किया तो एटीन थाउजेंड, गुप्ता का शेयर निकल जाएगा sixty thousand multiply by two divided by ten किया तो ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है। सो नरेशन आ जाएगी इसकी बीइंग goodwill रिटर्न ऑफ। तो चलिए नेक्स्ट हम लास्ट journal entry डाल लेते हैं इस क्वेश्चन की भी और इस पार्ट की भी, थर्ड वाले की। क्या journal entry बन जाएगी, खान से capital account debit, Gupta से capital account debit to Singh से capital account. Ditto journal entry twelve thousand, eight thousand, twenty thousand, same distribution जैसे हमने पीछे की वही करनी है, इसमें कुछ भी चेंज हमारा नहीं हुआ, ठीक है। नरेशन इसकी आ जाएगी being goodwill adjustment on retirement. Okay.
नेक्स्ट क्वेश्चन है 23, A B C partner है, प्रॉफिट शेयर रेशियो दी हुई है हमारे पास 4 3 1 की। बी रिटायर हो रहा है, selling his share of profit to A and C for 8100। Total means A and C को वो बोल रहा है 8100 में अपना शेयर बेच देगा, ठीक है। 3600 में, अ, वो पे कर रहा है ए और 4500 पे कर रहा है सी। जो 8100 का टोटल शेयर उसने बेचा है उसमें से, उसमें, उसमें से 3600 ए पे करेगा और 4500 पे करेगा सी, ठीक है। Profit for the year after B's retirement दिया हुआ है 10,500। Distribute the above profit between A and C in accordance with the above arrangement. जो भी अरेंजमेंट करने के बाद प्रॉफिट, अ, जो दिया हुआ है बी के रिटायरमेंट के बाद वो डिस्ट्रीब्यूट करना है ए एंड सी के बीच, ठीक है। Showing how to arrive at the same and pass necessary journal entries if any to record the above. Journal entry pass करनी है ऊपर वाली चीज़ों को रिकॉर्ड करने के लिए और जो भी कोई कैलकुलेशन है वो शो करनी है प्रॉपरली, ओके। तो चलिए सबसे पहले हम कैलकुलेट करते हैं न्यू प्रॉफिट शेयर रेशियो हमारी आएगी क्या। तो total amount to be paid to B है हमारे पास 8100, जिसमें से अमाउंट जो ए ने पे किया है वो किया है 3600 एंड बी ने पे किया है 4500, ओके। तो जितना अमाउंट पेड हमें दिया हुआ है बाय ए और बाय सी उसकी हेल्प से हम गेनिंग रेशो कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। तो जितना जितना वो, वो अमाउंट पे करेंगे बी को, मींस रिटायरिंग पार्टनर को, उतना उतना ही उन्हें गेन मिलेगा ना। सो क्या करेंगे हम, अ, gaining ratio is equal to लिख लेंगे 3600 इज टू 4500। अ, टू जीरो से टू जीरो कट जाएगी, six thirty six is to forty five आ गया। इसको 9 से दोनों कॉमन डिवाइड हो रहे हैं, अ, फोर नाइन हो जाएगा 36 और फाइव नाइन हो जाएगा 45। तो फोर इज टू फाइव की हमारी बन जाएगी गेनिंग रेशो, ओके। अब जो हमारा बी है रिटायरिंग पार्टनर, उसका शेयर जितना बनता है वो अब हम गेनिंग रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे among the continuing partner, okay. So B का शेयर है हमारे पास थ्री बाई एट, तो ए का गेन कितना निकल जाएगा, थ्री बाई एट मल्टीप्लाई कर देंगे गेनिंग शेयर के साथ फोर बाई नाइन, ठीक है। फोर प्लस फाइव किया तो नाइन आएगा ना, इसलिए फोर बाई नाइन। तो कैलकुलेट किया तो ये हमारे पास निकल गया twelve by seventy two, okay.
सेम वे हम सी का गेन कैलकुलेट कर लेंगे, बी के शेयर को मल्टीप्लाई कर देंगे सी के गेनिंग रेशो के साथ। तो बी का शेयर है थ्री बाय एट, मल्टीप्लाई कर दीजिए सी का गेन फाइव बाय नाइन, तो ये निकला फिफ्टीन बाय सेवेंटी टू। ओके, तो चलिए अब हम कैलकुलेट कर लेते हैं न्यू प्रॉफिट शेयर रेशो। तो ए का न्यू शेयर आ जाएगा, उसके ओल्ड शेयर में हम ऐड कर देंगे गेनिंग शेयर। ए का ओल्ड शेयर है हमारे पास फोर बाय एट, प्लस कर दीजिए जो गेन किया उसने twelve by seventy two. Seventy two ले लेंगे हम एलसीएम, एट से डिवाइड किया तो बचा नाइन, नाइन मल्टीप्लाई बाय किया फोर तो ये बचा थर्टी सिक्स, प्लस कर दीजिए ट्वेल्व, तो ए का न्यू शेयर है forty eight by seventy two. Okay, same way हम सी का न्यू शेयर कैलकुलेट कर लेंगे। सी का ओल्ड शेयर है हमारे पास वन बाय एट, उसमें प्लस कर दीजिए उसका gaining share fifteen by seventy two, seventy two ले लीजिए एलसीएम, वन डिवाइड, जब सेवेंटी टू से एट को हमने डिवाइड किया तो बचा हमारे पास नाइन, नाइन मल्टीप्लाई वन करेंगे तो आ जाएगा नाइन। ओके, प्लस कर दीजिए उसमें फिफ्टीन, तो ये बचा हमारे पास twenty four by seventy two. Okay, so A and C की न्यू प्रॉफिट रेशो बन जाएगी हमारे पास eight forty eight by seventy two is to twenty four by seventy two. Forty eight is to twenty four किया तो ट्वेंटी फोर से डिवाइड हो जाएंगे दोनों, तो टू इज टू वन की आ जाएगी हमारी new profit ratio A and C की। ओके, अब उसके बाद हमें बोला है कि जो प्रॉफिट है आफ्टर बीज retirement उसको डिस्ट्रीब्यूट करना है न्यू प्रॉफिट रेशो में। तो प्रॉफिट दिया हुआ है हमारे पास टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। चलिए फिर कैलकुलेट कर लेते हैं A's share in profit. Total profit firm का उसको मल्टीप्लाई कर देंगे ए के न्यू के शेयर न्यू शेयर के साथ। टोटल प्रॉफिट दिया हुआ हमारे पास firm का टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, मल्टीप्लाई कीजिए ए के शेयर के साथ टू बाय थ्री से, तो ये निकला हमारे पास seven thousand rupees. Okay, same way हम सी का शेयर इन प्रॉफिट कैलकुलेट कर लेंगे। टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हमारे पास प्रॉफिट है, मल्टीप्लाई कर दीजिए वन बाय थ्री से, तो ये बचा हमारे पास थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ठीक है, सी का प्रॉफिट शेयर आ गया। ओके, अब इसके अलावा हमारे पास उन्होंने बोला है कि नेसेसरी journal entry आपने पास करनी है अगर कोई ज़रूरत है तो। तो अभी और कोई ज़रूरत तो है तो नहीं, लेकिन आप प्रॉफिट की journal entry अगर पास करना चाहते हो तो पास कर सकते हो। तो लिखिए उसे profit and loss appropriation account debit to A's capital account to C's capital account. So profit and loss appropriation account में आ जाएगा टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और एज कैपिटल अकाउंट के सामने आ जाएगा सेवन थाउजेंड और सीज कैपिटल अकाउंट के सामने आ जाएगा थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ठीक है, सो नरेशन आ जाएगी इसकी, being profit during the year distributed among partner in their new profit ratio that is two is to one. Okay, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। तो चलिए फिर मिलते हैं। टॉपिक का एंड हम करते हैं यहाँ पर। अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, हम कमेंट में आपका रिप्लाई करेंगे, जितना जल्दी हो सके उतनी रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिए और शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव के साथ जितना ज़्यादा हो सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching, bye bye, good morning, good afternoon, good evening, good night. जब भी आप वीडियो को देख रहे हो, सत श्री अकाल।